अस्सलाम वालेकुम Students, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है बिस्मा असगर। हमने अभी तक पढ़ा है law of mass action को, लेकिन बात वहाँ पे एंड नहीं होती। क्यों? क्योंकि उस जनरल रिएक्शन में हमने ये तो कंसिडर ही नहीं किया था कि हमारे पास रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं। तो इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि नंबर ऑफ मोल्स को आपने law of mass action में कैसे कंसिडर करना है और केसी के एक्सप्रेशन में उसको कैसे लिखना है। तो आइए चलते हैं लेक्चर की तरफ। तो Students, हमने जो law of mass action में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू कैलकुलेट की थी ना, उसमें मैंने आपको बताया था कि अभी हमने सिर्फ एक जनरल रिएक्शन कंसिडर किया है जिसमें हमने ये नहीं देखा कि हर रिएक्टेंट और हर प्रोडक्ट के नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं। अब हम क्योंकि बात कर रहे हैं कि आपके पास मोलर कॉन्सेंट्रेशन इंपॉर्टेंट है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि नंबर ऑफ मोल्स की कोई इंपॉर्टेंस ही ना हो? नंबर ऑफ मोल्स भी तो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसी के साथ साथ। अब हमने देखना है कि हम उसी law of mass action से जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट डिराइव किया है उसी की डेरिवेशन से कैसे ये देख सकते हैं कि नंबर ऑफ मोल्स की क्या इंपॉर्टेंस है। तो आप सबने याद रख लेना है कि नंबर ऑफ मोल्स बड़े इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इस लेक्चर से क्या होगा, एक तो आपकी law of mass action से और सारे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से सबकी ना रिविजन हो जाएगी, ठीक है। दूसरा ये होगा, आपको ये पता लग जाएगा कि नंबर ऑफ मोल्स की इंपॉर्टेंस क्या और कैसे आपने कैलकुलेट करना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब देखें, आपके पास हम रिएक्शन, जनरल रिएक्शन जो पहले कंसिडर किया था उसमें हमने A plus B react to form C and D, ये बस बात की थी ना। अब हमने इनके नंबर ऑफ मोल्स भी लिखने हैं। तो नंबर ऑफ मोल्स लिखने के लिए क्या होगा कि मैं यहाँ पे स्मॉल लेटर्स कंसिडर कर लूँगी नंबर ऑफ मोल्स के लिए और कैपिटल लेटर्स कंसिडर कर लूँगी, जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि ये चीज़ है जो रिएक्ट कर रही है। तो small letter A represents number of moles of A, small letter B represents number of moles of B, reversible reaction होगा। साथ ही साथ small letter of C will represent number of moles of C जो कि आपका प्रोडक्ट है, और small letter D will represent number of mole of D. तो ये जितने मैंने स्मॉल लेटर में लिखे हैं ना, ये आप सबने याद रखना है कि नंबर ऑफ मोल्स हैं, और जितने मैंने कैपिटल लेटर्स में लिखे हैं ये आपने याद रखना है कि हम रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की बात कर रहे हैं। अगर अभी मुश्किल लगे भी तो परेशान नहीं होना, जब हम रिएक्शंस की तरफ जाएंगे ना और जब हम इनकी कुछ केमिकल रिएक्शन से एग्जांपल सॉल्व करेंगे फिर आपको बड़ी अच्छी समझ आ जाएगी। लेकिन अभी आपने कंसिडर यही करना है कि ये आपके पास नंबर ऑफ मोल्स हैं, ठीक है। अब इनको हमने नंबर ऑफ मोल्स कंसिडर कर लिया, अब इनको लिखना किस तरह से है। सबसे पहले तो रिवाइज करें कि हमने कहा था हमारा रिवर्सिबल रिएक्शन हमेशा प्रोसीड करता है फॉरवर्ड डायरेक्शन में in the beginning of the reaction, और रिएक्टेंट से बनते हैं प्रोडक्ट्स, ठीक है। हम कंसिडर कर लेंगे यहाँ पे फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट। सबसे पहले फिर फॉरवर्ड रिएक्शन की हम बात करेंगे और फॉरवर्ड रिएक्शन का जब रेट कंसिडर करेंगे ना, तो रेट में आप सबको पता है साथ हमने लिख देना है एफ, और यहाँ पे हमारे पास ये हो जाएगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इज इक्वल टू के साइन की तरफ भी हम आते हैं। ये हो जाएगा directly proportional to the reacting masses के एक्टिव मैसेस, ठीक है। एक्टिव मैस ऑफ ए और बी हम यहाँ पे लेंगे क्योंकि ये रिएक्ट करके फॉरवर्ड रिएक्शन को प्रोसीड करवा रहे हैं। अब नंबर ऑफ मोल्स का क्या करना है? नंबर ऑफ मोल्स का Students आपने ये करना है कि जो एक्टिव मैसेज लिए हैं आपने स्क्वायर ब्रैकेट्स में, जो मोलर कॉन्सेंट्रेशन ली है स्क्वायर ब्रैकेट्स में, आपने क्या करना है कि अब नंबर ऑफ मोल्स को उनकी पावर बना देना है। कैसे पावर बनाना है गौर से देखेंगे। ए हमारे पास रिएक्टेंट है, ए का एक्टिव मैस हमने स्क्वायर ब्रैकेट में कंसीडर कर लिया। नंबर ऑफ मोल्स को अब ए की पावर बनाना है, मतलब क्या कि अब स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर हम ऊपर ए लिख देंगे, पावर में आ गया। साथ ही साथ बी के भी नंबर ऑफ मोल्स को हम पावर में लिख देंगे, ये चीज़ आ जाएगी इस तरह से। क्योंकि कुछ Students इस बात पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि ए और बी हमने किस तरह लिखे हैं, तो आप सबने मैथ्स में एक चीज़ पढ़ी होगी two raise to the power two, ये सबने पढ़ा है ना। यही चीज़ है जो वहां पे हमने क्या किया कि लेटर्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया है। क्या किया कि देखें टू पावर में लिखा हुआ है ना, यहाँ पे अब आपने क्या समझना है कि ये ए और बी नंबर्स हैं, समझना नहीं है ये वाकई नंबर्स हैं, क्योंकि मोल्स हमेशा नंबर्स में होते हैं और आपके पास बाकी रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स जो भी कंपाउंड है, जो भी मॉलिक्यूल है उस फॉर्म में होगा। तो आप सबने याद रखना है कि आपके पास ये ए और बी ये रिएक्टेंट्स हैं, लेकिन स्मॉल लेटर्स ए और बी आपके पास हमेशा याद रखना है इनके नंबर ऑफ मोल्स हैं, ठीक है। फिर अब नेक्स्ट स्टेप हमारा यही है कि हमने प्रोपोर्शनैलिटी का साइन खत्म करना है, इज इक्वल टू का साइन डालना है। यहाँ लिखेंगे K F bracket A number of moles power में है, साथ ही molar active mass of reactant B number of moles in the power. यहाँ बात समझ में आई। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है, हमने रिवर्स रिएक्शन के लिए इसको कंसिडर कर लेना है। रिवर्स रिएक्शन में आप सबको पता है कि हमारे पास रिएक्टिंग सब्सटेंस कौन सा होता है, किस चीज़ की वजह से हमारे पास रिवर्स रिएक्शन होता है, वो होता है हमारे पास Students आप सबने याद रखना है प्रोडक्ट्स की वजह से, ठीक है। प्रोडक्ट्स की वजह से होगा तो इसका जब हम रेट कंसिडर करेंगे, रेट के साथ लगा देंगे आर ताकि हमें पता लग जाए कि हम रिवर्स रिएक्शन की बात कर रहे हैं, और साथ ही साथ इसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कर देंगे सी और डी के। जैसे पहले किया था वही चीज़ है, पहली चीज़ें जो पढ़ी होती हैं उनको इंटरलिंक किया करें नई चीज़ों के साथ, आपके लिए समझना आसान हो जाएगा। अब यहाँ मैंने आपको समझाया है कि कैसे नंबर ऑफ मोल्स लिखने हैं, तो सी और डी के नंबर ऑफ मोल्स किस तरह लिखेंगे, क्या है इनके नंबर ऑफ मोल्स, इनके नंबर ऑफ मोल्स हैं स्मॉल सी और स्मॉल डी, बस वो आपने पावर में लिख देने हैं। ऐसे आपका एक्सप्रेशन डिराइव हो गया। नंबर ऑफ मोल्स आ गए, एक्टिव मैस को ऑलरेडी हम कंसिडर कर रहे थे, उसमें अब नंबर ऑफ मोल्स लिख देना है, क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स के बगैर हमने पहले भी बात की कोई रिएक्शन होता ही नहीं है, ठीक है। अब हमने इसका जब प्रोपोर्शनैलिटी का साइन खत्म किया तो यहाँ पे इज इक्वल टू का साइन और कोई ना कोई आपके पास कांस्टेंट वैल्यू आ जाएगी, और बाकी active masses raise to the power of their number of moles as it is आपने लिख देना है। ये बात समझ में आई किस तरह से लिखे हैं आपने? तो इसी तरह से आपके नंबर ऑफ मोल्स पावर में चले जाएंगे हमेशा। नंबर ऑफ मोल्स हमेशा कंसिडर करने हैं। आपको मैं एग्जांपल के थ्रू भी समझाऊंगी कि कैसे कंसिडर करने हैं, लेकिन अभी आपको ये बात समझ में आई कि कैसे आपने उनको लिखना है in the reactions of rate of reaction value और rate of reverse reaction value. ठीक है, अब हम चलते हैं इक्विलिब्रियम की तरफ, जो हमारा थर्ड स्टेप था, पहले भी हमने बात की। इक्विलिब्रियम में Students आप सबने याद रखना है क्या होता है कि rate of forward reaction is equals to rate of reverse reaction. तो इन दोनों रेट्स को जब हम एक दूसरे के इक्वल करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, ये वाली जो पूरा, ये वाला जो पूरा एक्सप्रेशन है वो इस पूरे एक्सप्रेशन के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, के एफ, ये जो हमने पहले चीज़ लिखी है, के एफ के साथ ए एंड बी, क्या करना है कि इनकी पावर किसको बना देना है, नंबर ऑफ मोल्स को। ए है हमारे पास इसकी नंबर ऑफ मोल्स और बी इसकी, इज इक्वल्स टू, अब अगला भी आपने एक्सप्रेशन एज इट इज लिख देना है, के आर और सी आपके पास एक चीज़ आ गई नंबर ऑफ मोल सी, और डी आपके पास दूसरा प्रोडक्ट जो हमारा यहाँ पे रिएक्टिंग सब्सटेंस बन रहा है रिवर्स रिएक्शन के लिए, उसको लिख देना है, और यहाँ पे आपकी पावर बन जाएगी डी। ये बात समझ में आई। अब जैसे पहले किया था कि हमने कॉन्सेंट्रेशंस को एक साइड पे कर दिया था और कांस्टेंट वैल्यूज को एक साइड पे कर दिया था, वही चीज़ हम दोबारा रिपीट करेंगे। अब हम क्या करेंगे, के एफ इसी तरफ रहने देंगे, ये पूरा का पूरा जो कॉन्सेंट्रेशंस हैं ये इधर ले आएंगे, तो क्या होगा आपके पास सी डी और आपके पास डिनोमिनेटर में आ जाएंगे ये ए और बी। ठीक है, ए नंबर ऑफ मोल्स उसकी power, B number of moles उसकी पावर, के एफ यहाँ पे ऑलरेडी था, के आर मैं यहाँ पे ले आऊंगी इसके साथ, ये डिवाइड हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है। के F divided by K R को हमने किसके इक्वल किया था, हमने इसको इक्वल किया था के सी के। ठीक है, के सी के इसको हमने इक्वल कर दिया था। जब हम अब, अब अगर हमने इसको के सी के इक्वल कर दिया है तो अब भी कुछ भी बदलेगा नहीं, सिर्फ आपने क्या करना है, नंबर ऑफ मोल्स को कंसिडर करना है। नंबर ऑफ मोल्स को हम क्योंकि कंसिडर कर रहे हैं तो यहाँ पे आपके पास सी इस एज इट इज आएगा, फिर डी उसके नंबर ऑफ मोल्स उसकी पावर डिवाइडेड बाय ए की molar concentration in square brackets उसकी पावर नंबर ऑफ मोल्स, फिर बी की मोलर कॉन्सेंट्रेशन जो ऑलरेडी हमने रिएक्शन कंसिडर किया है ना उसके नंबर ऑफ मोल्स को ज़रा आप देखते हैं। ए के साथ मैंने आपसे कहा कुछ भी नहीं लिखा होगा, कुछ भी नहीं लिखा होता जहाँ पे भी उसका मतलब यही होता है कि आपके पास अभी भी नंबर ऑफ मोल ज़ीरो नहीं है, वन है नंबर ऑफ मोल। ज़ीरो जिस चीज़ की नंबर ऑफ मोल हो जाए ना, इसका मतलब है कि वो चीज़ तो रिएक्शन में है ही नहीं, ज़ीरो का मतलब है कुछ नहीं है, ठीक है, कोई चीज़ एग्जिस्ट ही नहीं करती, तो ज़ीरो नहीं होगा। लेकिन जिसके साथ कोई डिजिट नहीं लिखा होता उसके साथ वन लिखा होता है। एक कॉन्सेंट्रेशन आपने लेनी है वन, नंबर ऑफ मोल लेने वन, बी के नंबर ऑफ मोल्स हैं टू, सी के भी साथ कुछ नहीं लिखा, इसका मतलब इसके नंबर ऑफ मोल्स हैं वन और डी के साथ आपने टू ऑलरेडी लिखा हुआ है। अब हमने क्या करना है, इस के सी के एक्सप्रेशन में इस वैल्यू को पुट करना है। ठीक है, कैसे पुट करेंगे, यहाँ पे सी है, सी के नंबर ऑफ मोल कितने हैं, कुछ भी नहीं लिखा साथ, तो वन। वन नंबर ऑफ मोल्स को हम कभी भी रिटर्न फॉर्म में नहीं लिखते। मतलब ये कि स्क्वायर ब्रैकेट की पावर आपने वन नहीं बनानी। क्यों? क्योंकि जब भी आप किसी चीज़ की पावर वन करते हैं ना, अगर मैं यहाँ पे two raise to the power one कर दूँ ना, तो आंसर टू ही आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसीलिए जब भी नंबर ऑफ मोल्स वन होंगे तो आपने स्क्वायर ब्रैकेट के ऊपर कुछ भी नहीं लिखना, एज इट इज उसको छोड़ देना है। ये बात समझ में आ रही है? इसी वजह से हमने कुछ लिखना भी नहीं है। साथ ही साथ हम डी को कंसिडर कर लेते हैं। डी के नंबर ऑफ मोल्स मैंने आपको कितने कह दिए, टू कह दिए, तो यहाँ पे आप डी के साथ पावर लिख देंगे टू। अब समझ में आ रहा है कि लेटर को नंबर ऑफ मोल्स किस तरह कंसिडर किया है? लेटर सिर्फ इसलिए लिखे थे आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए कि नंबर ऑफ मोल्स कुछ भी हो सकते हैं, ए की जगह स्मॉल ए की जगह कुछ भी हो सकता है, स्मॉल बी की जगह कुछ भी हो सकता है, स्मॉल सी स्मॉल डी, ये कुछ भी नंबर ऑफ मोल्स हो सकते हैं। नंबर ऑफ मोल डिफर करते हैं, हर रिएक्शन का डिफरेंट होता है, इसलिए आप सबने याद रखना है। अब इसी तरह हम डिनोमिनेटर वाली साइड पे जाते हैं और डिनोमिनेटर वाली साइड पे क्या होगा, ए और बी हमारे पास रिएक्टेंट्स हैं, तो रिएक्टेंट्स के बारे में हमारे जब हम नंबर ऑफ मोल्स की बात करेंगे तो ए के साथ कुछ नहीं लिखा, इसका मतलब इसके number of mole one, number of mole one हो तो हम पावर में भी कुछ नहीं लिखते। क्यों? क्योंकि पावर का आंसर वही आ जाता है, इसलिए फिर हम नंबर ऑफ मोल अगर वन हो तो उसको रिटर्न फॉर्म में लेके ही नहीं आते। ये बात समझ में आ रही है। साथ ही साथ जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपके पास दूसरा रिएक्टेंट है बी, उसके नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, टू, ठीक है, वो मैंने आपको बता दी, वो ऐसे लिख देने हैं। अब समझ में आया कि हम क्या बात कर रहे हैं कि इफेक्ट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन किस तरह से होता है। आपका law of mass action जब हमने इससे पहले डिराइव किया है ना जनरल रिएक्शन से, वो सिर्फ इससे था कि आपको अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाती है। पर आपने याद रखना है क्योंकि हम एक्टिव मैसेस को कंसिडर कर रहे हैं, हम रिएक्टेंट्स का एक्टिव मैस ले रहे हैं, हम प्रोडक्ट्स का एक्टिव मैस ले रहे हैं, तो फिर जाहिर सी बात है कि वो जितने हैं रिएक्शन में वो सारी चीज़ें भी इंपॉर्टेंस रखती हैं। अब वो कितने हैं ये कैसे पता लगता है? वो पता लगता है कि उनके मोल्स कितने हैं। मोल कौन सा डिजिट होता है? जो आपके रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के लेफ्ट साइड पे नंबर लिखा होता है। इसीलिए आप सबने याद रखना है कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू नंबर ऑफ मोल की पावर के बगैर बिल्कुल इनकम्प्लीट है। ठीक है, ये बात समझ में आई कि आपकी नंबर ऑफ मोल्स की वो जो वैल्यू है ना वो बड़ी ज़रूरी है, वो पावर में जब तक नहीं लिखी होगी तब तक इसका मतलब है कि आपके पास केसी की वैल्यू कंप्लीट नहीं है। मैंने आपको लेटर के साथ साथ नंबर्स में इससे लिख के दिखाया ताकि आपको पता लगे कि पावर की वैल्यू किस तरह लिखते हैं। और पावर कभी भी आपके पास लेटर्स में नहीं होती, लेटर में आपको सिर्फ इससे लिख के दिया कि आपकी अंडरस्टैंडिंग हो सके। ठीक है, इस तरह से आपने लिखना है। अब केसी के बारे में कुछ बातें हैं उनके बात कर लेते हैं। केसी होता है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, और Students आप सबने याद रखना है कि जो होता है ना आपका कांस्टेंट वैल्यू, कांस्टेंट वैल्यू कभी भी उस चीज़ पे डिपेंड नहीं कर रही होती जो रिएक्शन के अंदर चीज़ें मौजूद हैं। कंफ्यूजन हुई सुन के? देखें, आपका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक कांस्टेंट वैल्यू है, जिसका मतलब है आपका रिएक्शन फॉरवर्ड रिवर्स और उसके बाद जब इक्विलिब्रियम पे पहुंच गया तो जो उसकी वैल्यू आ गई उसको हमने कहा है कि वो केसी है। ठीक है, ये वैल्यू आपके पास केसी है, केसी की वैल्यू जो है ये कांस्टेंट है। अब हमने क्या बात की हुई है ऑलरेडी कि हमेशा क्या होता है कि मैथमेटिकल एक्सप्रेशन से जो चीज़ न्यूमरेटर में होती है उसको हम कहते हैं कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब क्या कि हमने मैथमेटिकली बात की है कि अगर आपके पास प्रोडक्ट्स की साइड से मतलब न्यूमरेटर की साइड से कोई चीज़ बढ़ेगी तो केसी की वैल्यू बढ़ जाएगी, और अगर डिनोमिनेटर या रिएक्टेंट साइड से कोई चीज़ बढ़ेगी तो केसी की वैल्यू कम हो जाएगी। ऐसा नहीं होता। आपने केसी का एक्सप्रेशन कैलकुलेट तो कर लिया है, लेकिन केसी की वैल्यू डिपेंड नहीं करता कि आप कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाएं या कम करें। आप रिएक्शन, मैं क्या कहने की कोशिश कर रही हूँ ये बात गौर से सुन लें कि आपके जो रिएक्शन में रिएक्टेंट्स की अमाउंट है और जो प्रोडक्ट्स की अमाउंट है वो जितनी मर्जी ज़्यादा कर लें जितनी मर्जी कम कर लें, आपके उस रिएक्शन की केसी की वैल्यू कांस्टेंट रहेगी। ये वो केसी की वैल्यू है जो चेंज नहीं होती जो मर्जी हो जाए। हर रिएक्शन की यूनिक केसी की वैल्यू होती है और हर रिएक्शन की केसी की वैल्यू आती ही आती है, वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की ऐसी वैल्यू है जो उस रिएक्शन ने अचीव करनी ही करनी है। तो आप सबने याद रखना है कि every reaction has a unique and different value of Kc. ठीक है, ये बात समझ में आ रही है आप सबको कि कैसे हम इस बारे में बात कर रहे हैं कि आपके यहाँ पे जो मर्जी रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन हो, जो मर्जी प्रोडक्ट्स की कॉन्सेंट्रेशन हो, इट डजेंट मैटर। आपके अगर रिएक्शन इक्विलिब्रियम अचीव करना है तो उसने करना ही करना है, और जिस वैल्यू पे जाके उसने अचीव करना है वो वैल्यू भी वही रहेगी, चाहे आप रिएक्टेंट्स की अमाउंट चेंज कर दें चाहे आप प्रोडक्ट्स की अमाउंट चेंज कर दें। तो जो फैक्टर Students हमने पढ़े थे ना कि जो इक्विलिब्रियम पे अफेक्ट कर रहे होते हैं, कौन कौन से फैक्टर्स थे? हमारे पास टेम्परेचर था, कैटलिस्ट था, प्रेशर था, और साथ ही साथ हमने बात की थी कि किस तरह से आपके कॉन्सेंट्रेशन का अफेक्ट आता है। ठीक है, अब उन फैक्टर्स को ज़रा यहाँ पे अप्लाई करते हैं। आपके केसी की वैल्यू कांस्टेंट है, मैं आपसे कह रही हूँ इस वैल्यू ने चेंज नहीं होना। अब टेम्परेचर की जब हमने बात की थी, टेम्परेचर हमने कहा था एक्सो और एंडोथर्मिक से पता लगता है, टेम्परेचर इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा, जो भी इफेक्ट आएगा रिएक्शन पे। बात याद रखने वाली ये है कि एंड पे जिस रिएक्शन को आप कंसिडर कर रहे हैं उसकी केसी की जो भी वैल्यू है वो कांस्टेंट रहेगी। एग्जाम्पल से ये बात समझाती हूँ कि हमने जो रिएक्शन कंसिडर किया था, आप सबको याद है कॉन्टैक्ट प्रोसेस का रिएक्शन, ठीक है, sulphur dioxide combines with oxygen to make sulphur trioxide, ठीक है, अब जब ये रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे पहुंच जाएगा तो क्या होगा कि इक्विलिब्रियम पे पहुंचने के बाद रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट हो गई। अब आप इसमें टेम्परेचर का चेंज लेके आएँ, आप इसमें प्रेशर का चेंज लेके आएँ या आप कॉन्सेंट्रेशन का लेके आएँ, इट डजेंट मैटर। अगर इसकी केसी की वैल्यू फॉर एग्जांपल, सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ कि अगर इसकी केसी की वैल्यू टू है ना, तो ये वैल्यू टू ही रहेगी। ये आपका पूरा का पूरा सिस्टम फाइट बैक करेगा उसी टू वैल्यू को दोबारा अचीव करने के लिए। ये बात समझ में आ रही है? ये नहीं सोच लेना कि सल्फर ट्राइऑक्साइड की फॉर्मेशन की केसी की वैल्यू टू है, टू नहीं है, मैं सिर्फ आपको एग्जांपल दे रही हूँ, ये हाइपोथेटिकल वैल्यू है, ये बात याद रखनी है, ठीक है। हाइपोथेटिकल वैल्यू देके सिर्फ मैं आपको ये समझाना चाह रही हूँ कि आप अपने रिएक्शन पे जो मर्जी इफेक्ट ले आए, आप अपने इक्विलिब्रियम को जैसे मर्जी डिस्टर्ब कर दें, एक केसी की वैल्यू कांस्टेंट है हर रिएक्शन की, वो उसने अचीव करनी करनी है। जैसे सल्फर ट्राइऑक्साइड की फॉर्मेशन है और अगर इसकी केसी की वैल्यू टू है फॉर एग्जांपल, तो क्या होगा कि आप जैसे मर्जी टेम्परेचर का चेंज ले आए, जैसे मर्जी प्रेशर चेंज कर दें, हमेशा ये रिएक्शन टू की वैल्यू को अचीव करेगा। ये आपके पास एक्सोथर्मिक रिएक्शन था, आप सबको याद होगा। एक्सोथर्मिक रिएक्शन का मतलब है कि अगर हम इसका टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो आपका रिएक्शन जाएगा रिएक्टेंट साइड पे, ठीक है। अब वो कब तक जाएगा रिएक्टेंट साइड पे? जब तक के Students आपकी ये टू की वैल्यू दोबारा अचीव नहीं हो जाती। आप इस केसी की वैल्यू को डिस्टर्ब कर रहे हैं, आप टू की वैल्यू को डिस्टर्ब कर रहे हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि अब वैल्यू चेंज हो जाएगी टेम्परेचर इंक्रीज करने से, नहीं, आप सिर्फ उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं। फाइनल चीज़ यही है कि आपका जो रिएक्शन है वो हमेशा उस इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू तक वापस जाएगा। तो जब भी आपने law of mass action derive करना है, जब भी आपने ये सारी चीज़ें डिराइव करनी है, ये बात लाजमी स्पेसिफाई कर देनी है कि आपके पास केसी की वैल्यू, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू कांस्टेंट होती है, इसलिए तो इसको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कहते हैं। ये कांस्टेंट है, it doesn't matter what factor you change and how many times you disturb the equilibrium, आपका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हमेशा अचीव होगा, इक्विलिब्रियम हमेशा अचीव होगा, वो वैल्यू हमेशा अचीव होगी। अब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को चेंज करती हैं, डिस्टर्ब तो करेंगे ना कुछ ना कुछ फैक्टर्स, कुछ चीज़ें होती हैं जो इसमें चेंज लाती हैं, लेकिन आप सबने याद रखना है कि कॉन्सेंट्रेशन वो चीज़ें नहीं होती। कॉन्सेंट्रेशन तो आप जैसे मर्जी चेंज कर लेना, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ने वहाँ वापस आना ही आना है। कुछ बातें हैं, कुछ चीज़ें हैं जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को डिस्टर्ब करती हैं, चेंज करती हैं। जैसे हमने बात की थी ना, कुछ फैक्टर्स हैं जो इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करेंगे, उसी तरह कुछ फैक्टर्स होते हैं जो आपके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू को भी फ़र्क डाल देते हैं, इस पर भी चेंज ले आते हैं। उन फैक्टर्स को भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी तक जो याद रखने वाली बात है और जो इंपॉर्टेंट बात है वो यही है कि आपके पास हमेशा ये वैल्यू कांस्टेंट है, इसको कोई चीज़ चेंज नहीं कर सकती। अब सिर्फ छोटी सी बात, एक फैक्टर की बात कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ है जो इसको चेंज कर सकती है। मैंने कहा कॉन्सेंट्रेशन जितनी मर्जी चेंज कर लें, प्रोडक्ट की चेंज कर लें, रिएक्टेंट्स की चेंज कर लें, केसी की वैल्यू फॉर एग्जांपल अगर टू है वो हमेशा टू ही आएगी, टेम्परेचर चेंज कर लें, प्रेशर चेंज कर लें, फिर कौन सी चीज़ है जो इसको चेंज अफेक्ट करेगी, वो है टेम्परेचर।
टेम्परेचर का इफेक्ट इस पे आता है, अभी परेशान नहीं होना, ये टेम्परेचर का इफेक्ट किस तरह आता है, कैसे चेंज करता है, वो बात हम करेंगे, वो बात हमारे पास डिफरेंट है। लेकिन आपने याद रखना है कि अगर आप 25 डिग्री सेल्सियस पे फॉर एग्जांपल रूम टेम्परेचर जिसको कहते हैं, अगर आप रूम टेम्परेचर पे इस रिएक्शन को प्रोसीड करवा रहे हैं तो रिएक्शन की केसी की वैल्यू हो सकता है टू हो। फिर अगर आप 30 डिग्री सेल्सियस पे इस टेम्परेचर को ले जाते हैं तो फिर आपके पास हो सकता है रिएक्शन की वैल्यू थ्री हो जाए। तो ये चेंजेस आते रहते हैं, ठीक है। लेकिन ये केसी की वैल्यू पे जो चेंज आएगा ना, ये टेम्परेचर पे तो डिपेंड करेगा, ये कांस्टेंट वैल्यू टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी, ये कॉन्सेंट्रेशंस पे डिपेंड नहीं करेगी। ये बात आपने याद रखनी है। टेम्परेचर किस तरह अफेक्ट करता है, बाकी चीज़ें किस तरह अफेक्ट करती हैं, उसके बारे में हम ज़रूर बात करेंगे। उससे पहले पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं। आपके पास law of mass action long question में आता है। law of mass action के साथ साथ आपको ये भी कहा जा सकता है कि इफेक्ट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन भी बताएं क्या होती है। ये सारी की सारी चीज़ें लॉन्ग क्वेश्चन में लिखनी बहुत ज़रूरी है और इनको एग्जाम्पल के बगैर कभी भी कंप्लीट नहीं करना। एग्जाम्पल्स की अभी हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, हम देखेंगे कि कैसे different examples different chemical reactions की हम केसी की वैल्यू डिराइव करते हैं। लेकिन आपने याद रखना है पेपर में जब ये चीज़ें आएंगी तो आपने लाजमी लिखना है कि क्या इफेक्ट आएगा। साथ ही साथ पेपर में ये भी पूछा जाता है कि ये जो नंबर ऑफ मोल्स हैं इनको आप केसी के एक्सप्रेशन में किस तरह लिखते हैं, तो आप सबने याद रखना है कि इनको हम पावर की फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। ये बातें समझ में आ रही है, ये सारी की सारी बातें इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछी जाती हैं, इसलिए याद रखिएगा केसी की वैल्यू को अफेक्ट सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर करेगा। टेम्परेचर के अलावा भी कुछ फैक्टर्स हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे किसी और लेक्चर में। अभी के लिए याद रखिएगा कि अगर आपने टेम्परेचर कांस्टेंट रखा है, जितनी मर्जी दफ़ा इक्विलिब्रियम को आप, अ, डिस्टर्ब कर लें, वापस से वो वैल्यू अचीव ही होगी, ठीक है। तो जिस तरह से मैंने आपको समझाया है कि नंबर ऑफ मोल्स कैसे लिखने हैं, यही वो केसी का एक्सप्रेशन है जो आपने आगे भी लेके चलना है, ठीक है। याद रखना है जब भी कोई भी रिएक्शन होगा जिसमें केसी की वैल्यू डिराइव करनी है, नंबर ऑफ मोल लिखने बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हम इन रिएक्शंस को कुछ और देखेंगे और देखेंगे कैसे केसी की वैल्यू डिराइव करनी है, वो आप और मैं मिलकर प्रैक्टिस करेंगे। तब तक आप ये देखें कि डेरिवेशन हुई कैसे है केसी के एक्सप्रेशन की। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।